घर पर वैक्स कैसे बनाएं? अब वैक्सिंग के लिए पार्लर जाने की जरूरत नहीं है, है क्योंकि हम आपको बताने जा रहे हैं घर पर वैक्स बनाने का तरीका। इससे आप आसानी से घर पर ही वैक्स कर सकते हैं। आइए जानें इसे कैसे बनाते हैं। सामग्री: चीनी एक कप, शहद एक कप, नींबू का रस आधा कप, एसेंशियल ऑयल दो बूंद, ऑप्शनल। स्टेप एक, सबसे पहले एक बर्तन लें और उसमें चीनी के साथ सवा कप पानी डालें और गैस पर गर्म करें। कुछ ही देर में आप देखेंगे चीनी पिघल गया है। स्टेप दो, जब चीनी पिघल जाए तो आप इसमें दो से तीन बूंदे कोई एसेंशियल ऑयल डालकर मिला सकते हैं। इससे वैक्स में खुशबू अच्छी आएगी। स्टेप तीन, अब इसमें शहद और नींबू का रस डालें और लकड़ी के चम्मच से मिक्स करें। गैस का फ्लेम लो रखें और इसे एकसार होने तक मिलाते रहें। स्टेप चार, इस मिक्सचर का जब कलर बदलने लगे तो फ्लेम बंद कर दें। होममेड वैक्स बनकर तैयार है। इसे आप किसी एयरटाइट जार में स्टोर भी कर सकते हैं। ऐसे करें इस्तेमाल। होममेड वैक्स को भी नॉर्मल वैक्स की तरह यूज कर सकते हैं। इसे जार से निकालें और वैक्स हीटर या फिर किसी बर्तन में निकालकर गर्म करें। फिर बालों के उगने की दिशा में इसे लगाएं। वैक्स स्ट्रिप यूज करने की जगह आप जीन्स के कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सलाह: वैक्स को अप्लाई करने से पहले उसके तापमान को अच्छे से जांच लें, अन्यथा आपकी त्वचा जल सकती है। वैक्सिंग के बाद त्वचा को गुनगुने पानी से साफ करें और फिर मॉइस्चराइज करें। चेहरे पर खुद से वैक्स करने से बचें, बेहतर होगा किसी एक्सपर्ट की मदद लें। अब आप भी घर पर बनाएं वैक्स। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें। इस तरह की अन्य वीडियो पढ़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।